नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुमित शर्मा। BansalNews की खास पेशकश में आपका बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि Ayushmann में हर बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर खास जानकारी दी जाती है। इसी कड़ी में आज हमारे साथ हैं डॉक्टर पंकज सिंह, जो बंसल हॉस्पिटल में कंसल्टेंट न्यूरोफिजिशियन हैं। डॉक्टर पंकज, आपका बहुत स्वागत करता हूं।
धन्यवाद।
तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं ब्रेन स्ट्रोक के बारे में। अगर आपकी भी इससे जुड़ी कोई समस्या है तो हमारे नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप सवाल कर सकते हैं और डायरेक्ट बात कर सकते हैं डॉ-, डॉक्टर पंकज से। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। डॉक्टर पंकज का मैं रुख करना चाहूँगा। डॉक्टर पंकज, सबसे पहले आप बताएं हमें कि ये ब्रेन स्ट्रोक होता क्या है, क्या लक्षण है इसके?
तो, अ, ब्रेन स्ट्रोक, अ, एक, अ, दिमाग की बीमारी है जो यूजुअली बहुत अचानक होती है। तो ये उन पेशेंट्स में होती है जिनको ये, वे, वे यूजुअली, अ, अ, एल्डरली होते हैं और उनको कुछ और समस्याएं होती हैं, जैसे डायबिटीज़ हो गया, ब्लड प्रेशर हो गया। इन दोनों तीनों समस्याओं के साथ हार्ट की कंडीशंस हो गई, तो इनके साथ ही यूजुअली लोगों को स्ट्रोक्स होते हैं। तो स्ट्रोक मतलब ये है कि, अ, किसी का, अ, अचानक किसी को न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट्स डेवलप हो जाना। न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट्स मतलब बोलने में लड़खड़ाहट होना, आवाज़ में लड़खड़ाहट होना, हमारे हाथ या पैर की कमज़ोरी जो यूजुअली एक तरफ की होती है, और इसके बाद इसके साथ, अ, किसी का सेंसोरियम जो इस, अ, होश, होश किसी का गड़बड़ हो जाना, ये सारी चीज़ों का यूजुअली अचानक होना, ये स्ट्रोक के लक्षण हैं। और स्ट्रोक होता क्यों है या स्ट्रोक क्या है, तो हमारी, अ, खून की नसें जो दिमाग को सप्लाई करती हैं, ये इसकी आइदर बंद हो जाना, अचानक इस खून की नसों का बंद हो जाना, या फिर उनका फट जाना, इन दोनों चीज़ों की वजह से ये स्ट्रोक होता है। आपने अभी स्क्रीन पे देखा कि हमारी एक नस, अ, एक, अ, उस, अ, उसमें देखें तो एक जो ब्लड वेसल बंद हो गई है और दूसरी फोटोग्राफ में आप देखेंगे वो फट गई है।
जी।
तो इन दोनों कंडीशंस जो कि ब्लड वेसल्स की प्रॉब्लम की वजह से हैं, हमको स्ट्रोक होता है।
बिल्कुल। डॉक्टर पंकज, इसको पहचाने कैसे? किसी कोई भी बीमारी होती है उसके लक्षण आपने बताए, लेकिन इसकी पहचान कैसे हो किसी मरीज को कि उसको ब्रेन स्ट्रोक हो गया है?
जी, तो, आ, स्ट्रोक किसी को हो गया है तो उसके जो लक्षण कुछ मैंने अभी जस्ट बताए, और उसी को अगर हम इस सिनोनिम जो मैं आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है F A S T, fast, तो ये फास्ट हमको, आ, ये सिनोनिम बनाया गया है कि हम इसको याद रखें और, आ, इस हिसाब से हम अपने स्ट्रोक के सिम्टम्स को आइडेंटिफाई करें। तो एफ मतलब है फेस, तो अगर आपको फेस की कोई वीकनेस हो रही है जिसमें आपका एक तरफ चेहरा ढीला पड़ जाना या चेहरे पे, आ, आ, आप खाते वक्त आप देख रहे हैं, बोलते वक्त आप देख रहे हैं कि आपका चेहरा एक तरफ मुड़ रहा है, तो फेस की वीकनेस इस तरीके से पहचानी जाती है।
दूसरा हो गया ए, ए मतलब आर्म की वीकनेस। आर्म जो हाथ और पैरों, हाथ के साथ साथ पैरों की भी वीकनेस बहुत लोगों को होती है, तो आर्म की वीकनेस अगर हुई, ये सारे सिम्टम्स अचानक डेवलप होने चाहिए। तो फेस, आर्म, ए से आर्म, आर्म की वीकनेस। और उसके बाद आता है स्पीच। स्पीच मतलब बोली में लड़खड़ाहट होना। तो अगर आप बात करते करते आपने देखा कि आपकी आवाज़ अचानक लड़खड़ाने लग गई, साफ नहीं निकल आ रही है, जो शब्द आप बोलते हैं ये शब्द साफ नहीं निकल आ रहे हैं, तो आपको स्ट्रोक हो सकता है। तो एफ ए एस और लास्ट में टाइम, तो ये तीन चीज़ें जो एफ ए एस है, इसे आप अपने स्ट्रोक को आइडेंटिफाई करते हैं कि आपको स्ट्रोक हुआ है। और उसके बाद टाइम, स्ट्रोक होने के बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आप जल्दी से जल्दी समय के अंदर एक ऐसे अस्पताल में पहुँचें जो स्ट्रोक का ट्रीटमेंट कर पाए। तो स्ट्रोक के ट्रीटमेंट करने वाले अस्पताल जो आपके पास हों, जो, जो, आ, आ, जो स्ट्रोक का ट्रीटमेंट कर पाएँ, उनके यहाँ जल्दी से जल्दी पहुँचने के लिए कोशिश करें, क्योंकि स्ट्रोक का रिवर्सिबल ट्रीटमेंट टाइम बाउंड है। ऐसा नहीं कि आप आज स्ट्रोक हो गया दोपहर तक जाएंगे, शाम को जाएंगे, इस तरीके से नहीं। अगर आपको स्ट्रोक हुआ है तो जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल रश करें। ये उसी बीमारी की तरह है जैसे हार्ट का कंडीशन है, हमको हार्ट अटैक्स होते हैं, ये ब्रेन अटैक है, ब्रेन अटैक को ही स्ट्रोक बोलते हैं। तो आ, आपको टाइम के अंदर अस्पताल पहुंचना है। तो इस तरीके से ये सिनोनिम इंपॉर्टेंट है अपने स्ट्रोक को आइडेंटिफाई करने के लिए, एफ ए एस टी। अब इसके अलावा मतलब फेस की कमज़ोरी, आर्म की कमज़ोरी, स्पीच का लड़खड़ाना, इसके अलावा भी कुछ सिम्टम्स हैं, जैसे हमारे एक तरफ शरीर पे कोई नमनेस हो जाना, नमनेस मतलब सूनापन हो जाना, झंझनाहट हो जाना जो अचानक शुरू हुआ है, या फिर अचानक सर में बहुत ज़्यादा सर दर्द होना जो कि जो कि एक सेकंड या दो सेकंड में इतना सडन हो गया कि अब आपको उससे रहा नहीं जा रहा है। हम इंग्लिश टर्म्स में उसको बोलते हैं thunder claps, thunder claps headache, thunder means lightning. तो अगर वो इतना ज़ोर का हेडेक है तो भी आपको स्ट्रोक होने की संभावना है। अगर कोई आदमी सडनली अपना होश खो बैठे, चलते चलते बेहोश होके गिर गया, अब वो उठाया नहीं जा रहा है, तो ये भी एक स्ट्रोक का लक्षण हो सकता है। तो जो एफ ए एस टी जो सिनोनिम जो वर्ल्ड वाइड फॉलो किया जाता है, ये मोस्ट ऑफ द स्ट्रोक्स के सिम्टम्स को आइडेंटिफाई करने के लिए और आपको गाइड करने के लिए कि आपको अस्पताल जाना है। लेकिन ये जो बाकी सिम्टम्स हैं ये भी इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें जो मैंने बताया स्ट्रोक को आइडेंटिफाई करने के लिए और रश टू हॉस्पिटल के लिए।
बिल्कुल। डॉक्टर पंकज, स्ट्रोक होने पर क्या किया जाना चाहिए? क्या हमें घर पर ही इसका कोई इमरजेंसी ट्रीटमेंट शुरू कर देना चाहिए या फिर सीधे हॉस्पिटल ही जाना चाहिए?
जी, तो अब स्ट्रोक एक बार आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि लगता है इस पेशेंट को स्ट्रोक होने वाला है, उस कंडीशन में अब आपको चाहिए कि अस्पताल रश करें, ये सबसे पहला चीज़ है। कुछ लोग आ, या जैसे हार्ट अटैक्स में होता है आ, या बहुत आ, आम आमतया लोगों को पता है कि जैसे अगर आपको लगे कि नहीं आपको चेस्ट पेन हो रहा है, आपको हार्ट अटैक होने वाला है, तो बहुत सारे लोग खून पतला करने की गोलियां जिनको एंटी प्लेटलेट्स कहते हैं, फ़ोन पे किसी डॉक्टर से बात करके ले लेते हैं। ये गलत है। क्यों? इसका रीज़न मैं अभी बताऊंगा। ये ऐसा कभी ना करें कि आप अपने मन से स्ट्रोक का ट्रीटमेंट घर पे शुरू करें। स्ट्रोक कई टाइप के होते हैं और वो आइडेंटिफाई करके ही उसका सही ट्रीटमेंट किया जा सकता है। किसी आ, कोई कोई स्ट्रोक ट्रीट किसी किसी टाइप के स्ट्रोक्स में आपको खून पतला करने की गोलियां लेना ज़रूरी है, ठीक है, लेकिन इसके अलावा कुछ स्ट्रोक ऐसे हैं जिसमें खून पतला करने की गोलियां लेना बिना पता किए कि किस टाइप का स्ट्रोक है आपको नुकसान कर सकता है। तो आप घर पे इसका ट्रीटमेंट बिल्कुल ना लें, आपको बस अस्पताल रश करना है आ, और कुछ नहीं करना है।
बिल्कुल
नेक्स्ट।
बिल्कुल डॉक्टर पंकज, और और भी हम कुछ जानकारी आपसे लेंगे। एक कॉलर हमारे साथ, हमेश हमारे साथ जुड़े हुए हैं छिंदवाड़ा से। जी पूछिए अपना सवाल।
जी हेलो।
जी जी जी।
हेलो डॉक्टर साहब, हेलो।
जी जी कहिए, आवाज़ आ रही है आपकी।
हाँ हाँ बोलिए, आपकी आवाज़ आ रही है।
हाँ जी, ये हेलो डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, करीब 10-12 साल पहले हमारी घरवाली बाइक से गिर गई थी। हेलो।
हाँ बोलते जाइए।
हेलो।
जी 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 कहिए।
हाँ, तो गिर गई थी, उसके बाद ऊपर ऊपर का इलाज हुआ। बाद में करीब छः महीने एक साल के बाद वो दो बार बेहोश हुई।
जी।
तो हम लोगों ने उनको फिजिशियन से दिखाया, ब्रेन फिजिशियन से।
जी।
तो उन्होंने बोला कि इनको हल्का फुल्का अंदर चोट है।
जी।
उसका उन्होंने देसवाल टेबलेट के द्वारा इलाज शुरू किया और बीपी की प्रॉब्लम थी तो बीपी का भी दवा दिया।
जी।
तब से उनका आज पंद्रह साल से इलाज चल रहा है, वही दवाइयाँ वही दवाइयाँ खाते खाते उब गई हैं।
हम्म हम्म।
बाद में डॉक्टर साहब को हमने बोला, डॉक्टर साहब ये जीवन भर खाएंगे क्या दवाइयाँ, दवाई खाने से भी इनको दिक्कत हो रही है। तो डॉक्टर साहब ने बोला एक बार एमआरआई कराइए। तो एमआरआई कराया मैं, तो एमआरआई वाले जो डॉक्टर थे उन्होंने बताया कि इनके ब्रेन में पानी बढ़ गया है।
जी।
फिर उस डॉक्टर साहब के बाद गए तो उन्होंने बोला कुछ तो नहीं है एमआरआई में। तो मेरी समझ में नहीं आता है कि क्या ब्रेन में पानी भी बढ़ता है क्या?
आ, हाँ, तो देखिए, जैसे आपने बताया आपकी वाइफ का एक्सीडेंट हुआ।
हेलो।
आ, अब एक्सीडेंट होने के बाद दिमाग की जो बीमारियाँ होती हैं वो आ, थोड़ा डिफरेंट होती हैं या थोड़ा अलग किस्म की होती हैं, वो स्ट्रोक नहीं कहलाती हैं। लेकिन आ, चोट लगने के बाद आमतया लोगों को आ, एक तरफ की कमज़ोरी हो जाना या आ, या फिट्स या आ, मिर्गी आने की संभावना हो जाती है। तो मुझे आपकी बातों से ऐसा लग रहा है कि उनको हेड इंजरी हुई है और हेड इंजरी के छः साल बाद जो आप बता रहे हैं दो बार बेहोश होना, वो लाइकली मिर्गी का अटैक आया है या फिट्स आया है और उनकी दवाइयाँ चल रही हैं। और यूजुअली अगर किसी को हेड इंजरी के बाद फिट्स की प्रॉब्लम डेवलप हुई है तो ये दवाइयाँ कई साल चलती हैं। आ, अब आप जो ये दूसरी चीज़ बोल रहे हैं कि ये दिमाग में पानी भर गया या नहीं भरा, वो केस बेस होगा। आपके पेशेंट को देख के ही हम आगे बता पाएंगे कि आपके पेशेंट में दिमाग में क्या प्रॉब्लम है। आपका जो लास्ट सवाल था कि दिमाग में पानी भर जाता है क्या, ऐसा होता है। हमारे दिमाग में दिमाग का फ्लैश और खून और पानी, ये तीन चीज़ें होती हैं। तो इन तीनों का एक इक्विलिब्रियम बना रहता है, उसी से हमारा दिमाग स्वस्थ रहता है। तो अगर उसके फ्लो में कोई प्रॉब्लम होती है तो दिमाग में पानी भर सकता है, लेकिन आपके पेशेंट में वो है या नहीं, वो आपके पेशेंट को देख के ही बता पाएंगे।
चलिए ठीक है, अब चर्चा की तरफ रुख करूंगा और भी जानकारी हम डॉक्टर से लेंगे। डॉक्टर पंकज, एक सबसे महत्वपूर्ण सवाल ये है कि स्ट्रोक होने के कारण क्या होता है, किन किन वजह से ये लोगों में होता है?
जी, तो स्ट्रोक के स्ट्रोक के जो मेन कारण हैं, जो जिसको हम रिस्क फैक्टर्स बोलते हैं, ये आ, सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जिनको डायबिटीज़ है, जिनको ब्लड प्रेशर है, ये लाइफस्टाइल कोमॉर्बिडिटीज़ वाली बीमारी है स्ट्रोक। तो अगर आपको डायबिटीज़ है, आपको ब्लड प्रेशर है, आपको आ, आ, आप आप काफ़ी मोटे हैं, आप आ, आ, आप जब सोते हैं तो आप खराटे काफ़ी लेते हैं, आ, या फिर आ, आपको हार्ट की बीमारी है, आपको हार्ट की धड़कन की बीमारी है, तो इन सारी कंडीशंस में स्ट्रोक होने की संभावना बढ़ जाती है। तो ये हो गई डिजीज़ेस जो कि आप प्रिवेंट नहीं कर सकते, एक बार हो गई तो स्ट्रोक के चांसेस हैं। अब आपको करना क्या है कि इन बीमारी, इन सारी चीज़ों का जो भी आपको लाइफस्टाइल कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, इनको कंट्रोल करना है, इनका अच्छा इलाज कराना है। रही एडिक्शंस, एडिक्शंस एक ऐसी चीज़ है जैसे स्मोकिंग, अल्कोहल, टोबैको च्यूइंग, इनका भी हमको आ, आ, इनको नहीं करना है। इससे ये स्ट्रोक के बहुत इंपॉर्टेंट कारण हैं और इनसे आपकी जो दूसरी चीज़ें हैं जैसे डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, इनका भी कंट्रोल ख़राब हो जाता है।
तो आपको ये सारे रिस्क फैक्टर्स जो हैं, जैसे डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल अगर आपको है तो, हार्ट की बीमारी है और आपको कोई नशा है, इन सब चीज़ों को, गलत चीज़ों को बंद करना है और जो बीमारियां हो गई हैं उनको अच्छे से कंट्रोल करना है। ये सारे के अलावा अब आपको करना दूसरी चीज़ जो आप कर सकते हैं कि आप अपना रेगुलर अच्छा खाना खाइए। अच्छा अच्छा खाना इन द सेंस आप नमक वाली चीज़ें कम कर दीजिए खाने में, आप शक्कर वाली चीज़ें, कोलेस्ट्रॉल वाली चीज़ें, इन सब चीज़ों को आप लिमिटेड अमाउंट में खाइए या मत खाइए तो बेटर रहेगा। आप एक हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाइए जिसमें रोज़ सुबह आप आधा घंटा सुबह वॉकिंग कीजिए, शाम को आधा घंटा वॉकिंग कीजिए और ये वॉकिंग सिर्फ टहलने के लिए मत कीजिए, थोड़ा आप फास्ट चलिए तो सो that आपको बॉडी एग्जर्ट हो, बस टहलना सुबह शाम नहीं चलेगा। तो इन सारी चीज़ों को अगर आप करते हैं तो आप स्ट्रोक के चांसेस को कम करते हैं।
ठीक है, आगे बढ़ने से पहले हमारे साथ एक कॉलर जुड़ रहे हैं, सैयद करीम हैं, छिंदवाड़ा से जुड़ रहे हैं। सैयद जी, सवाल कीजिए अपना, डॉक्टर साहब हमारे साथ लगातार बने हुए हैं।
जी जी डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार, बताइए।
डॉक्टर साहब एक शुगर के पेशेंट और बीपी भी है, उनको लेफ्ट साइड लेडी है तो लेफ्ट साइड में उनको सर पे धड़कन सी होती रहती है लेफ्ट साइड में।
जी।
तो
लेफ्ट साइड में धड़कन सी होती रहती है।
धड़कन नहीं नहीं सर के ऊपर धड़कन धड़कन होती है सर के ऊपर।
हाँ, लेकिन उसके साथ ये ये प्रॉब्लम सिर्फ सर के अंदर होती है ना, इसके साथ हाथ में, पैरों में?
तड़क हाँ, सर के ऊपर सर के ऊपर पता चलता है जैसे सर दर्द होता है ना, उसी समय ये सर के ऊपर उनको सर के ऊपर लेफ्ट साइड में धड़कन होती है।
हाँ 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 हाँ, ठीक है, ठीक है।
तो।
तो देखिए, चूँकि ये स्ट्रोक का प्रोग्राम है, मैं ये बोलूँगा कि ये स्ट्रोक नहीं है, पहली बात। आ, अब ये क्यों होती है इसके लिए आपको आ, चाहिए होगा कि किसी डॉक्टर को दिखाएं, क्योंकि ये धड़कन जो आप बोल रहे हैं ये कोई हेडेक का टाइप हो सकता है या आ, कोई ब्लड वेसल्स की प्रॉब्लम हो सकती है, जिसको आपको डॉक्टर को दिखाकर और हो सकता है कुछ जांचें कराकर हम इसको कंफर्म कर पाएंगे कि ये क्या है और इसका इलाज किस तरीके से किया जाए।
चलिए ठीक है, चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। डॉक्टर साहब, आपने बताया कि ये होता क्यों है, लक्षण कैसे हैं इसके। अब बताइए आप हमें कि इसका इलाज कैसे होता है, आप किस तरह के पेशेंट को डील करते हैं इस जो स्ट्रोक होता है, ब्रेन स्ट्रोक के पेशेंट को।
हम्म। हाँ, तो स्ट्रोक का इलाज डिपेंड करता है कि आपका स्ट्रोक का टाइप क्या है। मैं पिछले डिस्कशन में हमने आ, ये ये डिस्कशन लेट के लिए रखा था।
जी।
स्ट्रोक के टाइप के हिसाब से स्ट्रोक का इलाज डिसाइड होता है। तो जैसे अब आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि लगता है पेशेंट को स्ट्रोक हुआ है, अस्पताल लेके जाइए। अब अस्पताल ले जाने के बाद सबसे पहले पेशेंट को डॉक्टर देखेगा और वो डिसाइड करेगा कि क्या पेशेंट को इमेजिंग कौन सी टाइप की हम इमेजिंग करें। इमेजिंग मतलब सीटी स्कैन करें, एमआरआई करें, वो डिपेंड करता है हॉस्पिटल में क्या फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं और पेशेंट कितना सीवियर स्ट्रोक के साथ उधर गया है। तो ये जब आप लेके गए तो डॉक्टर्स क्या करेंगे, वहाँ पर इमेजिंग करेंगे और डिसाइड करेंगे कि आपको किस टाइप का स्ट्रोक है। अगर ये स्ट्रोक इस्केमिक स्ट्रोक है जो कि खून की नस के बंद होने की वजह से हुआ है, या हिमोरेजिक स्ट्रोक है, हिमोरेजिक मतलब खून की ब्लड वेसल्स फटने की वजह से हुआ है, तो इन दोनों कंडीशंस का इलाज अलग-अलग है। तो अगर ये खून की नस बंद होने की वजह से हुआ है तो हमको वो दवाइयाँ देनी है जो इसको खोल पाएँ, और अगर ये खून की नस फटने की वजह से हुआ है तो हम वो दवाई देंगे जिससे कि खून आ, आ, का बहना या रिसाव नस से जो हो रहा है हम इसको कम करें। तो इसलिए ये दो अलग-अलग टाइप के स्ट्रोक्स का दो अलग-अलग टाइप का ट्रीटमेंट है या इलाज है। तो घर पे आप इलाज मत शुरू कीजिए, क्योंकि अगर आप खून पतला करने की गोली देंगे तो ये खून का रिसाव वाली अगर आपको स्ट्रोक हुआ है तो ये ख़राब होगा, ये बढ़ेगा। लगभग 80 से 85 परसेंट लोगों को खून का नस बंद होने वाला स्ट्रोक होता है, जिसको हम इस्केमिक स्ट्रोक कहते हैं, और बाकी 10 से 15 परसेंट लोगों को खून की नस फटने वाला स्ट्रोक होता है, जिसको हम हीमोरेजिक स्ट्रोक कहते हैं। इन दोनों का ट्रीटमेंट अलग-अलग है। तो अगर आप किसी अस्पताल में इस्केमिक स्ट्रोक या खून की नस बंद होने वाले स्ट्रोक के साथ गए हैं तो इसका इमरजेंसी ट्रीटमेंट या रिवर्सिबल ट्रीटमेंट लगभग साढ़े चार घंटे या साढ़े चार घंटे तक, छः घंटे तक हो पाता है, जिसमें से साढ़े चार घंटे तक हम इंट्रावीनस थ्रोम्बोलिसिस दे सकते हैं, जिसके अंदर आपको खून की नस में इंजेक्शन द्वारा खून पतला करने का इंजेक्शन दिया जाता है और इससे जो क्लॉट है, जो खून की नस को ब्लॉक करके रखा है, ये खुलने की संभावना होती है। और छः घंटे तक हम ऐसा भी कर सकते हैं कि हम आपकी नसों के अंदर जाएं, हम पंचर करके ब्लड वेसल को आपकी उस नस तक जाएं और वो क्लॉट को निकाल लें, जिससे कि ब्लड फ्लो री एस्टैब्लिश हो जाए। तो ये रही छः घंटे के छः घंटे की बात। अब आप अगर आप सात घंटे, आठ घंटे, नौ घंटे में आते हैं तो मुश्किल है कि हम आपके इन स्ट्रोक्स का मैनेजमेंट कर पाएँ, लेकिन अभी बहुत सारे एडवांसेस आ रहे हैं जिसमें हम कोशिश कर सकते हैं या डिसाइड कर सकते हैं, कुछ एडवांस्ड इमेजिंग आ रही हैं कि आपका जो जो ब्रेन टिश्यू जो कि जिसको ब्लड सप्लाई बंद हुई है वो सैल्वेजेबल है या नहीं है। तो उसको आ, आ, वो इमेजिंग करके हम डिसाइड कर पाएंगे कि हम आपको ये खून पतला करने का इंजेक्शन दे सकते हैं या नहीं, हम आपको आ, ये आ, खून का क्लॉट निकालने वाला ट्रीटमेंट दे सकते हैं या नहीं।
तो ये हो गया इमरजेंसी ट्रीटमेंट जो आप स्ट्रोक के लिए देते हैं। और एक बार आप इस पीरियड के बाहर पहुँचे, इस पीरियड को हम बोलते हैं विंडो पीरियड। ये विंडो पीरियड छः घंटे का है, जिसमें आप साढ़े चार घंटे तक इंट्रावीनस थ्रोम्बोलिसिस करते हैं, मतलब आप पूरे खून के शरीर के खून को पतला करके एक्सपेक्ट करते हैं कि खून वो क्लॉट डिसॉल्व हो जाए, और छः घंटे तक हम ये कोशिश कर सकते हैं कि खून वो क्लॉट तक जाएं और क्लॉट को निकाल के ले आएँ। ये विंडो पीरियड में ही हम ये ट्रीटमेंट कर पाते हैं। अगर आप छः घंटे के बाद पहुंचते हैं तो फिर अब इसका रिवर्सिबल ट्रीटमेंट पॉसिबल नहीं है, लेकिन अब हम ट्रीटमेंट जो देंगे वो होगा कि जैसे आ, आपका स्ट्रोक से टिश्यू जो टिश्यू डैमेज जो हुआ है उसकी वजह से जो दिमाग में सूजन आती है वो सूजन का ट्रीटमेंट, बाद में हम आपको दूसरा टाइप का जो ट्रीटमेंट होता है, कहीं फिट्स आने की संभावना होगी तो हम उसके लिए दे देंगे ट्रीटमेंट, और फिर हम खून पतला करने की दवाइयाँ शुरू करेंगे सो that आपके नेक्स्ट इशेमिक स्ट्रोक होने की संभावना कम हो जाए। लेकिन जो दूसरा टाइप का स्ट्रोक है जो है ब्रेन हेमरेज, अगर आप ब्रेन हेमरेज के साथ पहुँचे हैं तो ट्रीटमेंट डिफरेंट होगा और आ, हम ये देखेंगे कि ब्रेन हेमरेज के कारण क्या रहे होंगे और उस हिसाब से ट्रीटमेंट को हम रैशनलाइज करेंगे। तो ब्रेन हेमरेज में भी अगेन हमको दिमाग के प्रेशर्स को कम करने की दवाइयाँ देनी पड़ती हैं क्योंकि दिमाग का प्रेशर बढ़ जाता है और फिर फिट्स की दवाइयाँ देनी पड़ती हैं। तो इस तरीके से हम ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। खून का रिसाव जो हो रहा है, अगर ये बहुत ज़्यादा हो रहा है तो फिर हम कुछ ट्रीटमेंट दे सकते हैं खून के रिसाव को कम करने के लिए। अगर ये ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है उस समय तो हम ब्लड प्रेशर का ट्रीटमेंट दे सकते हैं ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए। तो आप देख रहे हैं कि जो भी ट्रीटमेंट एक्यूट ट्रीटमेंट है इशेमिक स्ट्रोक में पॉसिबल है, जो कि 85% ऑफ द स्ट्रोक्स हैं, और इसका पॉसिबल ट्रीटमेंट सिर्फ विंडो पीरियड छः घंटे तक है। तो फास्ट एक्रोनिम जो फास्ट आपसे बता रहे हैं, जो स्क्रीन पे दिख रहा है, ये टाइम जो कंपोनेंट है स्ट्रोक मैनेजमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहें कि इसका रिवर्सिबल ट्रीटमेंट हो तो छः घंटे के अंदर, प्रेफरेबली साढ़े चार घंटे के अंदर पहुँचें। Time is time is brain, इसको याद रखिए। अगर आप जितना जल्दी अस्पताल में पहुंचेंगे उतना ज़्यादा आप रिवर्सिबल ट्रीटमेंट, रिवर्सिबल स्ट्रोक के सिम्टम्स होने की संभावना रहेगी।
तो चलिए चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, उससे पहले हमारे साथ एक कॉलर जुड़ रहे हैं जो कि Chhattisgarh से हैं, सनत। सनत, पूछिए अपने सवाल डॉक्टर से।
जी सर, डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार।
सर मैं ये जानना चाहता हूँ सर, मेरा 2007 में ऑपरेशन हुआ था सिर का, तो उसमें सर ब्रेन में उसमें ब्लड जो है सर्कुलेशन कम हो जाता था, उसमें क्लॉट जमा था, उसको निकाले थे सर ऑपरेशन करके।
जी। जी। हम्म हम्म हम्म
तो अभी मेरे को मेरी दवाई अभी चल रही है सर, इप्सोलिन करके मेरे को दिए थे कि इसको चलाते रहिए और इसके बाद जो है आपका खून वहाँ जो है पत, मतलब पानी ना होने पाए, वहाँ जम ना पाए, ऐसे करके बोले थे।
हम्म हम्म।
तो अभी चल रही दवाई सर, तो उसको दवाई बंद करना है कि चालू रखना है?
आपकी उम्र क्या है?
मेरी उम्र इस समय थर्टी एट ईयर है।
और ये क्या सर में चोट लगने की वजह से प्रॉब्लम हुई थी?
सर डॉक्टर साहब ने चेकअप किया था, बोले बचपन में कभी आपकी चोट लगी रही होगी, इस कारण से वहाँ जो है सर्कुलेशन रुक जाता था, नस नस दब गई थी, ऐसे करके सर बताए थे डॉक्टर साहब ने।
अच्छा। हम्म। हाँ, तो देखिए आपकी प्रॉब्लम कुछ ऐसी है जिसमें दिमाग में आ, आ, कहीं पानी भरा है या ब्लड भरा है जिसका ऑपरेशन करके रिलीफ किया गया, और इससे दिमाग एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर आपको कोई भी चोट लगे तो फिट्स या मिर्गी होने की संभावना बढ़ जाती है। बहुत सारे स्ट्रोक के पेशेंट्स जो होते हैं उनको भी फ्यूचर में मिर्गी आने की संभावना बढ़ जाती है। आ, हमारे कॉलर जिस तरीके का प्रॉब्लम बता रहे हैं वो डेफिनेटली स्ट्रोक नहीं था, लेकिन आ, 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 जो पेशेंट्स को स्ट्रोक हो जाता है और स्ट्रोक होने के बाद सीजर्स होते हैं या मिर्गी होती है और आ, आ, उनको मिर्गी की दवाई आ, लंबे समय तक खाने की ज़रूरत पड़ती है, आ, जो कि तीन साल से पाँच साल तक का, का मिनिमम हमको लेना होता है। और उसके बाद हम डिपेंड उसके बाद भी दवाइयों को बंद करना कम्प्लीटली रिस्क फ्री नहीं रहता है। तो कॉलर साहब ने जो पूछा कि आ, आ, हम उसको बंद कर सकते हैं कि नहीं, तो ये इंडिविजुअल सीजर रिस्क कैलकुलेट करता है हर डॉक्टर कि ये पेशेंट जो है इसको अगर हम दवाई बंद कर देंगे तो रिस्क कितना है सीजर आने का, या फिर ये क्या काम करता है अगर ये बंदा आ, कोई ऐसी हैवी मशीनरी के पास काम करता है या इसका काम ज़्यादा ड्राइविंग वाला है या स्विमिंग वाला है, तो फिर वो कोशिश करता है पेशेंट को कन्विंस करने की कि आपको रिस्क रहेगा, छोटा भी रिस्क रहेगा तो हम दवाई ना बंद करें। स्ट्रोक के पेशेंट्स में भी ऐसे ही अगर उनको एक बार स्ट्रोक के होने के बाद रिस्क सीजर हो गया है तो फिर हम कोशिश करते हैं कि तीन से पाँच साल मिनिमम दें और उसके बाद इंडिविजुअल रिस्क स्ट्रेटिफिकेशन के हिसाब से डिसाइड करें कि इनको फिट्स की दवाई बंद करना आ, सही रहेगा या नहीं।
तो चलिए चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। डॉक्टर पंकज, स्ट्रोक का इलाज क्या छोटे या किसी नज़दीकी अस्पताल में संभव है या फिर इसके इलाज के लिए किसी बड़े अस्पताल में ही जाना होता है पेशेंट को?
जी, तो आ, आ, वापस से आते हैं हम अपने फास्ट एक्रोनिम के ऊपर, F A S T, T मतलब टाइम। तो जो आपको टाइम मैंने बताया विंडो पीरियड, इस विंडो पीरियड में आपको एक ऐसे अस्पताल में पहुंचना है जहां पे स्ट्रोक का ट्रीटमेंट संभव हो। और स्ट्रोक के ट्रीटमेंट को डिसाइड करने के लिए हर डॉक्टर को एक मिनिमम दिमाग के स्कैन की ज़रूरत पड़ती है, जो कि सीटी स्कैन ईजिली अवेलेबल होता है और एमआरआई हर जगह अवेलेबल नहीं होता है। तो मिनिमम आप पेशेंट को चाहिए कि एक ऐसे अस्पताल की तरफ रश करे जहाँ पर एक सीटी स्कैन हो पाए। अगर आप किसी ऐसे छोटे नर्सिंग होम की तरफ चले जाते हैं या कोई टेन बेडेड ट्वेंटी बेडेड अस्पताल जिसके पास सीटी स्कैन नहीं है, जस्ट एक छोटा सा नर्सिंग होम है, तो वो आपको सही ट्रीटमेंट स्ट्रोक का नहीं दे पाएगा। तो अगर आपके पास टाइम है, आप छः घंटे के अंदर वाले पेशेंट हैं, तो आप एक ऐसी जगह पे भागिए, ऐसी जगह पे पेशेंट को लेके जाइए जहाँ पर सीटी स्कैन की सुविधा उपलब्ध हो, सो दैट वहाँ के डॉक्टर सीटी स्कैन करके एटलीस्ट बोल दें कि एटलीस्ट ये डिसाइड कर पाएंगे कि आपको हीमोरेजिक स्ट्रोक नहीं हुआ है, आपके दिमाग में ब्लीडिंग नहीं हुई है। और अगर ब्लीडिंग नहीं हुई है तो फिर दूसरा टाइप का स्ट्रोक ही है, और दूसरे टाइप का स्ट्रोक का ट्रीटमेंट है इंट्रावीनस थ्रोम्बोलिसिस, मतलब आप खून को पतला करने का इंजेक्शन दे सकते हैं और उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हैं कि पेशेंट को शिफ्ट किया जाए और बड़े सेंटर पे या नहीं। तो आपको बस ये डिसाइड करना है कि उस जगह पे रश करें जहाँ पर सीटी स्कैन हो, और उसके बाद वहाँ से ट्रीटमेंट कुछ छोटा सा लेके फिर हम किसी और डेडिकेटेड और बड़े अस्पताल की तरफ शिफ्ट हो जाएं। तो पेरीफरीज में जो लोग रहते हैं, जैसे कोई गांव में रहते हैं, तो अपने डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के पास जाएं जहाँ पे सीटी स्कैन होता है, और फिर आप डिसाइड कीजिए कि वहाँ पे आगे ट्रीटमेंट कंटिन्यू हो पाएगा या नहीं। तो एटलीस्ट आप ऐसी जगह पे रश कीजिए जहाँ पे न्यूरो इमेजिंग या सीटी स्कैन की सुविधा उपलब्ध हो। तो इस तरीके से हॉस्पिटल अपना डिसाइड कीजिए।
ठीक, डॉक्टर पंकज, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और इतनी तमाम महत्वपूर्ण जानकारी दर्शकों के साथ साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you.
तो इसी के साथ हमारी खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नई स्वास्थ्य संबंधी समस्या को लेकर और बताएंगे उसके उपाय भी। दीजिए इजाजत, नमस्कार।